कल Independence Day था तो कल सबको छुट्टी थी और सब घर पर थे। तो लंच में मैंने मैसूर मसाला Dosa बनाया था। और आज जो मैंने Dosa बनाया था वो रेडीमेड बैटर से बनाया था, क्योंकि बहुत सारे फ्रेंड्स ने कमेंट्स करके कहा था कि cast iron tawa पर रेडीमेड बैटर से Dosa अच्छा नहीं बनता। तो आज हम रेडीमेड बैटर से cast iron tawa पर Dosa बनाएंगे। तो मैसूर मसाला Dosa बनाने के लिए हमें सैलेड चाहिए। तो इसके लिए मैंने गाजर और बीट को कद्दूकस कर लिया है और पत्ता गोभी को भी बारीक कट कर लिया है। और आप चाहे तो बारीक कटे हुए प्याज के टुकड़े भी ऐड कर सकते हो और पत्ता गोभी आप चाहे तो स्किप कर सकते हो, लेकिन मुझे पसंद है तो मैंने यहाँ पर ऐड की है। और बारीक कटे हुए टमाटर और कैप्सिकम भी ऐड करेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। अब उसी के साथ हम थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमारा सैलेड रेडी है, तो इसे हम साइड में रखेंगे। और साथ में हम आलू मसाला भी बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पर चार उबले हुए आलू लिए हैं, तो आलू को हम मैश कर लेंगे। और आज मैंने रेडीमेड बैटर लिया है, क्योंकि सबको अचानक Dosa खाने का मन किया और बना ही रही थी तो मैंने शूट भी कर लिया। तो बैटर को हम थोड़ी देर साइड में रखेंगे और हम बाकी की तैयारी करेंगे। तो पैन में हम तीन से चार चम्मच तेल लेंगे। तेल गर्म हो जाए तो इसमें राई ऐड करेंगे, अदरक मिर्ची की पेस्ट ऐड करेंगे और करी पत्ता ऐड करेंगे, थोड़ी सी हींग भी डाल देंगे और हल्दी ऐड करेंगे। अब इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे। अब उसी के साथ हम उबले हुए आलू ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। स्वादानुसार नमक भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाते वक्त मुझे याद आया कि तड़का में मैंने उड़द दाल तो ऐड ही नहीं की थी, तो मैंने तड़का पैन में थोड़ा सा तेल लिया और तेल गर्म हो जाए तो इसमें उड़द दाल डाल देंगे और इसे गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक भून लेंगे। तो अब इस तड़का को मैंने मसाले के साथ ऐड कर दिया और अच्छे से मिला लिया। और जब भी हम Dosa के लिए मसाला बनाते हैं तो इसमें उड़द दाल का टेस्ट तो होना ही चाहिए, इसके बिना वो अच्छा नहीं लगता। अब थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे और इसे हम थोड़ा सा मैश कर लेंगे ताकि हमारा जो मसाला है वो थोड़ा सा स्मूथ हो जाए। तो आलू मसाला में मैंने ज़्यादा कुछ मसाला ऐड नहीं किया है, क्योंकि हम सैलेड में भी सब मसाले ऐड करने वाले हैं। तो यहाँ पर हमारा मसाला रेडी है। थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे और इसे हम साइड में रखेंगे। और साथ ही साथ मैंने यहाँ पर सांभर भी बना लिया है और सांभर की रेसिपी मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर की हुई है, आप चाहे तो देख सकते हो। और सांभर मसाला, सांभर प्रीमिक्स सब रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की हुई है, आप चाहे तो देख सकते हो। तो यहाँ पर हमारा सांभर भी रेडी है। अब हम चटनी बना करके तैयार करेंगे। तो आज मैंने तीन कलर की चटनी बनाई है। तो सबसे पहले हम मिक्सी जार में हरी मिर्च ऐड करेंगे और ताज़ा नारियल ऐड करेंगे। तो, तो नारियल में से मैंने इसके छिलके निकाल दिए थे। अब उसी के साथ हम दालिया ऐड करेंगे। तो ये भुनी हुई चना दाल है जिसका हम साउथ इंडियन चटनी बनाने के लिए यूज़ करते हैं और ये आपको डीमार्ट में भी मिल जाएगा और कोई भी किराना स्टोर में आसानी से मिल जाएगा। स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे और थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे और दस से बारह करी पत्ता ऐड करेंगे। अब पहले हम इसे बिना पानी के ही पीस लेंगे और फिर ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड करेंगे और महीन पीस लेंगे।
तो यहाँ पर हमारी चटनी रेडी है तो इसमें से हम आधी चटनी निकाल लेंगे और बाकी की चटनी के साथ हम ढेर सारा हरा धनिया ऐड करेंगे और धनिया के जितना हम नमक भी ऐड करेंगे और थोड़ा सा नींबू का रस ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पर हमारी ग्रीन नारियल की चटनी भी रेडी है। अब मिक्सी जार में हम फिर से थोड़े से नारियल के टुकड़े लेंगे। उसी के साथ हम चार से पाँच सूखा वाला कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे और ये बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं होता, इससे हमारी चटनी का कलर अच्छा बनेगा। और यहाँ पर मैंने इडली पोड़ी मसाला लिया है और इसकी रेसिपी मैंने लास्ट वीक आपके साथ शेयर की हुई है। आप चाहे तो मेरी स्पोर्ट इडली रेसिपी का वीडियो देख सकते हो। तो चार से पाँच टेबलस्पून इडली पोड़ी पाउडर ऐड करेंगे। आधा टेबलस्पून आमचूर पाउडर ऐड करेंगे और स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे। थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे और इसे हम महीन पीस लेंगे। और ज़रूरत लगे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हो। इस चटनी को हम थोड़ा सा गाढ़ा ही रखेंगे। तो यहाँ पर हमारी मज़ेदार खट्टी चटनी रेडी है। और आमचूर पाउडर की जगह पर आप चाहे तो इमली भी ऐड कर सकते हो। और ये चटनी सच में दोस्तों खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर हमारी तीनों चटनी रेडी है और हमने जो सैलेड बनाया था, उसी के साथ हम दो चम्मच सांभर मसाला ऐड करेंगे। एक चम्मच जलजीरा पाउडर ऐड करेंगे और आधी चम्मच आमचूर पाउडर ऐड करेंगे और स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो जब भी हमें Dosa बनाना हो, तब भी हम ये सैलेड बना करके तैयार करेंगे। नहीं तो नमक की वजह से इसमें ढेर सारा पानी छूटेगा। अब यहाँ पर हम प्लेट भी तैयार करेंगे। तो इसमें हम केले के पत्ते इस तरह से रख देंगे। तो यहाँ पर हमारी चटनी सब रेडी है। अब हम Dosa बना करके तैयार करेंगे। और कल जब मैंने आपके साथ रील शेयर की थी, तब बहुत सारे फ्रेंड्स ने पूछा था कि आपने ये Dosa तवा कहाँ से लिया है। तो ये मेरा Indus Valley का कास्ट आयरन का Dosa तवा है और इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप चाहे तो वहाँ पर देख सकते हो। और बहुत सारे फ्रेंड्स ने ये भी कहा था कि अगर लंबे समय के बाद हम cast iron tawa यूज़ करते हैं तो इसको किस तरह से यूज़ करना चाहिए। तो पहले तो हमें Dosa तवा को अच्छे से धोना चाहिए और फिर इसमें दो चम्मच जितना तेल स्प्रेड करेंगे और इसे अच्छे से गर्म करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि धुआँ निकल रहा है तो हमारा तवा अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब इसे हम गीले कपड़े से पोंछ लेंगे और फिर इस पर हम बेटर स्प्रेड करेंगे। तो cast iron tawa को मेंटेन करना भी बहुत आसान होता है और इसमें नॉनस्टिक से भी अच्छा Dosa बनाया जा सकता है। अब उसी के ऊपर हमने जो आलू मसाला बनाया था वो ऐड करेंगे और सैलेड भी डाल देंगे। तो मसाला आपको जितना पसंद है उसी के हिसाब से ऐड कर सकते हो। थोड़ा सा मेल्टेड बटर ऐड करेंगे और मसाले को हम अच्छे से स्प्रेड करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हम कास्ट आयरन तवा पर भी अच्छे से Dosa बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा मैसूर मसाला Dosa रेडी है। तो प्लेट में हम तीनों कलर की चटनी भी रखेंगे और साथ में है मज़ेदार सांभर।
और मैसूर मसाला Dosa. तो इसी तरह से मैंने यहाँ पर बाकी का Dosa भी बना लिया है। तो आप देख सकते हो कि हमारा Dosa बहुत ही अच्छा बना है और सच में दोस्तों ये Street Food से कहीं ज़्यादा अच्छे बने हैं। और आप चाहे तो इसे इस तरह से चीज़ के साथ भी बना सकते हो। तो दोस्तों आज की आसान सी मैसूर मसाला Dosa रेसिपी आपको कैसी लगी वो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मैं धर्मी फिर मिलूंगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।